नमस्कार मित्रों, Abhyas Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। टॉपिक फोर के साथ हिंदी का टॉपिक फोर है उपसर्ग व प्रत्यय, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे पहले के जो तीन टॉपिक हैं उनके बारे में अगर आपको पढ़ना है, उनके question सॉल्व करने हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, आप वहां से चेक कर सकते हैं। ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। question नंबर एक पे बढ़ते हैं। उपसर्ग का प्रयोग होता है, पहला है शब्द के आदि आरंभ में, दूसरा ऑप्शन है शब्द के मध्य में, तीसरा है शब्द के अंत में, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो उपसर्ग का मतलब समझिए, पहले तो अंग्रेजी में इसको कहते हैं प्रीफिक्स, इसमें आसानी से याद होना हो जाएगा आपके लिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि उपसर्ग ये क्या होते हैं, शब्दांश होते हैं, शब्दांश, ठीक है। तो जब शब्दांश होते हैं तो उन शब्दांश जो किसी भी शब्द के आगे लग जाएं, जैसे मान लीजिए मैंने एक शब्द यहाँ पे हार लिखा और इस अभी इसका अर्थ है पराजय, ठीक है, हार का मतलब पराजय। अभी इसके आगे मैं प्र जोड़ दूं तो क्या हो गया, प्रहार, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, प्रहार का मतलब चोट करना, यानी इस अर्थ बदल गया। इस कंडीशन में जब भी कोई शब्दांश किसी भी शब्द के आगे जुड़कर उसकी अर्थ या उसकी विशेषता में कुछ भी परिवर्तन कर देता है तो उसको कहते हैं उपसर्ग। इतना याद रखना, ये प्रीफिक्स है, ये शब्द के पहले जुड़ता है। question नंबर दो पे आते हैं, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं, समास, अव्यय, उपसर्ग, प्रत्यय। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रत्यय। प्रत्यय को कहते हैं हम लोग सफिक्स, ठीक है। और प्रत्यय को कहते हैं सफिक्स, यानी ये भी एक शब्दांश है और ये कहाँ जुड़ता है, किसी भी शब्द के पीछे, यानी किसी भी शब्द के पीछे जो जुड़ता है उसको कहते हैं प्रत्यय। अच्छा, प्रत्यय के भी दो भेद होते हैं, कौन कौन से, एक होता है कृत प्रत्यय और दूसरा होता है तद्धित, ठीक है। कृत प्रत्यय वे होते हैं जो रूट वर्ड्स के साथ जुड़ते हैं। जैसे मान लीजिए लेख लिखा है और लेख में अक जुड़ जाए, लेख में अक जुड़ जाए तो हो जाता है लेखक, ठीक है। और इसके अलावा जो तद्धित प्रत्यय होते हैं वो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण में जुड़ जाते हैं, जैसे सेठ का सेठानी हो जाता है, ठीक है, इस तरह से। question नंबर दो का आंसर मैंने बता दिया, डी है। अब चलते हैं तीन पे। प्रत्युत्पन्नमति शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें आपके ऑप्शन दे रखे हैं प्र, प्रति, प्रत्यु या डी, चार ऑप्शन है। तो question नंबर तीन का देखो सब सही आंसर है प्रति। तो प्रति उत्पन्नमति होता है, इसको अगर संधि विच्छेद सही से करोगे तो प्रति प्लस उत्पन्नमति, ठीक है, इस वजह से यहाँ पे जो इसका उपसर्ग यहाँ पे लगा है वो प्रति लगा है। question नंबर चार पे जाते हैं। गमन शब्द को विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? यानी गमन के साथ ऐसा कौन सा उपसर्ग लगाएं कि ये शब्द जो है अपोजिट बन जाए, यानी विलोम शब्द बन जाए। जैसे उपगमन नहीं हो सकता, आगमन, प्रतिगमन या फिर अनुगमन। चार ऑप्शन है आपके पास। तो इसका सही सही आंसर है आपका आगमन। गमन मतलब जाना, आगमन मतलब आना। ठीक है, आगमन। चलिए question नंबर चार पाँच पे आते हैं। अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए, ध्यान से पढ़िए, स्त्रीवाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे? इसका जेंडर चेंज करना है तो इक लगेगा या ई लगेगा या आ लगेगा या ई लगेगा। तो इसका देखो आप खुद ही लगा के देख सकते हैं। तो अनुज के साथ अगर हम ज आ जोड़ते हैं तो हो जाता है अनुजा। ठीक है, अनुज का क्या हो जाएगा? अनुजा। तो पांचवें का ऑप्शन नंबर तीन सही है, आ। question नंबर छः पे आते हैं। सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा? इसमें क्या हो जाए? प्रत्यय मतलब बाद में लगना है ये। तो बड़ी लिखा है, बड़ा लिखा है, ई लिखा है, इक लिखा है। तो question नंबर छः का जो सही आंसर है वो है वी, आ, सुत्ता। question नंबर सात पे आते हैं। स्पर्श शब्द को विलोमार्थक बनाने के लिए किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? अब इसको अपोजिट बनाना है। अब उपसर्ग है यानी इसका मतलब पहले जुड़ेगा। पहला ऑप्शन नी है, अनु है दूसरा ऑप्शन, तीसरा अ है, तीसरा चौथा ऑप्शन कु है। अब इनको पढ़ के आप देख सकते हैं, नी स्पर्श नहीं बन रहा, अनुस्पर्श नहीं, अस्पर्श शब्द होता है, अस्पर्श। तो question number C, question number seven का सी सही है, अस्पर्श। इसी से वर्ड बन जाता है फिर अस्पर्शतया। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं question नंबर आठ की ओर। निम्नांकित में कौन सा शब्द कृदंत प्रत्यय से बना है? कृदंत प्रत्यय से बना है। ऑप्शन तुम्हें दे रखे हैं, ए है रंगीला, वी है बिकाऊ, सी है दुधारू, डी है कृपालु। इसका सही आंसर है ऑप्शन है बिकाऊ, बिकाऊ। ठीक है, question नंबर नाइन पे आते हैं। इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक प्रत्यय नहीं है? समूहवाचक प्रत्यय नहीं है। ऑप्शन नंबर एक है लोग, बी है गण, सी है वर्ग, डी है प्रेस। इसका सही आंसर है आपका आंसर नंबर डी, प्रेस। लोग, गण, वर्ग ये सब समूहवाचक प्रत्यय हैं और प्रेस कैसा समूहवाचक प्रत्यय नहीं है।
question number दस पे आते हैं, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ? इनमें से कौन से शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उपसर्ग यानी पहले लगेगा। पहला दिया उपकार, दूसरा है लाभदायक, तीसरा है पढ़ाई, चौथा है अपनापन। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा उपकार। देखो लाभदायक में ये वाला प्रत्यय लगा हुआ है, पढ़ाई में भी आई वाला है, अपनापन में भी पन वाला, उपकार जो है उपकार में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, बस इतना ध्यान रखना है। question नंबर ग्यारह, अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग है। अब अनुवाद में कौन कौन से आ, मतलब उपसर्ग कौन सा हो सकता है? जैसे पहला ऑप्शन है अ, दूसरा है अन, अव, अनु। तो question नंबर ग्यारह का सही आंसर है डी अनु, अनुवाद। question नंबर बारह, हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? तो ये बारह का ऑप्शन नंबर, अब ऑप्शन सुन लीजिए पहले, twenty eight, thirty, forty, fifty, यानी अट्ठाईस, तीस, चालीस, पचास। तो बारह का question नंबर ए यानी अट्ठाईस, याद कर लीजिए कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है, अट्ठाईस है। question नंबर तेरह पे आते हैं, कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। तो तेरह का ऑप्शन नंबर सही है डी क्रिया। question नंबर चौदह, किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? इनमें से कौन सा शब्द है जिसकी रचना प्रत्यय से हुई है? अभियोग, व्यायाम, अपमान या इनमें से कोई नहीं। अब देखो इसमें प्रत्यय पूछ रहा है, प्रत्यय मतलब बाद में जुड़ा है, ठीक है। अभियोग होगा नहीं, व्यायाम भी नहीं होगा, अपमान भी नहीं है, तो इसका मतलब इसका आंसर हो गया डी, यानी इनमें से कोई नहीं। question नंबर पंद्रह पे आते हैं, निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द है। देखो रहित, ये सही से पढ़ने हैं क्वेश्चंस को। उपसर्ग रहित का मतलब जिसमें उपसर्ग नहीं है। पहला ऑप्शन है सुयोग, दूसरा ऑप्शन है विदेश, तीसरा ऑप्शन है अत्यधिक, चौथा है सुरेश। तो question नंबर पंद्रह का सही आंसर है आपका सुरेश, क्योंकि बाकी सभी में सु, इसमें सु आ गया है ना, इसमें वी आ गया उपसर्ग, इसमें अति, अति प्लस अधिक, अत्यधिक यानी अति आ गया, तो इस तरह के इसमें उपसर्ग हैं, जबकि सुरेश में कोई उपसर्ग नहीं है। question नंबर सोलह पे आते हैं, वहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। अब सीधी सी बात है, हमें लास्ट का देखना है इसमें, क्योंकि प्रत्यय है तो इसके आखिर में क्या आया है, हाव आया है, हाव यानी वह हाब। तो अब इसमें ऑप्शंस पढ़ लीजिए, बहे, हाब, आव, आवा। तो इसका सही आंसर है question नंबर का सी, आव, क्योंकि ये जब टूटेगा तो बह प्लस आ, बहाव। question नंबर सत्रह है, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है ची या चिर या यू या आयु। तो question नंबर सत्रह का सही आंसर आप भी लगा सकते हो, चिरायु, चिर यानी चिर प्लस आयु, तो इसका सही आंसर है चिर, ऑप्शन नंबर we.
question नंबर अठारह पे आते हैं, धुंधला शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। धुंधला शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय धू या धुंध या ला या इनमें से कोई नहीं। तो question नंबर अठारह का देखो, सबसे पहली बात तो यहीं से ये question हो जाएगा कि प्रत्यय पूछ रहा है तो बाद वाला ही होगा, तो बाद वाला ला है यहाँ पे, तो question और तो बाकी सब आगे के शब्द हैं। तो अठारह नंबर का आंसर सी सही हो गया, ला, धुंधला का प्रत्यय जो हो गया ला। प्रश्न नंबर उन्नीस पे आते हैं, किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? अपवाद, पराजय, प्रभाव, ओढ़ना। तो सही आंसर इसका है ओढ़ना, यानी कि इसमें उपसर्ग नहीं है, बाकी सभी में उपसर्ग है। question नंबर बीस पे आते हैं, संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? पहला ऑप्शन है सम, दूसरा है सन, तीसरा है सम्स, चौथा है संस। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए सन सम। सम प्लस कार, यानी जब संधि विच्छेद भी हम लोग करते हैं तो सम प्लस कार हो जाता है संस्कार। प्रश्न इक्कीस पे आते हैं, पुरोहित में उपसर्ग है। पुरुष, पुरा, पुरा, पुर, यानी चार ऑप्शन दिए हैं। तो ट्वेंटी वन का जो सही आंसर है वो है आपका वी, पुरा। पुरा प्लस हित, पुरोहित। प्रश्न नंबर बाईस पे आते हैं, अवनत शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। अवनत शब्द में उपसर्ग, उपसर्ग मतलब जो पहले आ रहा है, पहला दिया अवन, दूसरा है अ, तीसरा है नत, चौथा है अव। तो प्रश्न नंबर बाईस का सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी अब, यानी अब प्लस नत, नत मतलब झुका हुआ, अवनत। सावधानी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। अब इसमें प्रत्यय देखना है तो बड़ी, छोटी, धानी, आनी। देखो सावधान शब्द होता है, अब सावधान शब्द में अगर बड़ी ई का प्रत्यय ये जुड़ जाए तो हो जाता है सावधानी। तो इसका सही आंसर हो गया question नंबर तेईस का सही आंसर है सावधान, सावधानी। ट्वेंटी थ्री का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बड़ी ई हो जाएगा। अब पढ़ते हैं ट्वेंटी फोर पे, कनिष्ठ शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है। अब प्रत्यय ढूंढना है तो लास्ट का देखना पड़ेगा हमें, ईस्ट, इष्ट, ईस्ट, इष्ट। तो ट्वेंटी फोर का जो है आपका सही आंसर है इष्ट। अब आते हैं question नंबर ट्वेंटी फाइव पे, कौन सा उपसर्ग आचार शब्द से पूर्व लगाने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाता है? अब इसमें आपको देखना है दुर प्लस आचार दुराचार, अति प्लस आचार अत्याचार, निर प्लस आचार निराचार, या अन प्लस आचार अनाचार। तो ट्वेंटी फाइव का जो आपका सही आंसर है वो है अति प्लस आचार अत्याचार, यानी अति सही है इसका ऑप्शन नंबर बी, अति प्लस आचार बराबर हो जाएगा अत्याचार, जिसका मतलब होता है जुल्म करना। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अगला वीडियो हम लाने वाले हैं समास का, इसीलिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।